हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाने जा रहे हैं गाजर पत्ता गोभी के pan cakes. इसके लिए दो कटोरी रवा लिया है। इसमें एक कटोरी फ्रेश दही डालें और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लें। अब इसमें उसी कटोरी के नाप से एक कटोरी पानी लें और धीरे धीरे पानी डालकर इसका एक गाढ़ा घोल तैयार करें। अब इस घोल को तीन से चार घंटे के लिए रख दें। ये देखिए हमारा गाढ़ा घोल तैयार है। अब इसमें बारीक कटी हुई हरी मिर्च, बारीक कटा पत्ता गोभी डालकर अच्छे से मिक्स करें। अब इसमें नमक स्वाद अनुसार करीब एक से डेढ़ चम्मच डालें। इसे भी अच्छी तरह से मिला लें। आधा चम्मच Mida Soda डालें और अच्छे से फेंट लें। अब एक तवा लेकर उसे गरम करें। उसमें एक चम्मच तेल डालकर फैलाएँ। अब चम्मच से घोल को डालें। ज़्यादा फैलाने की ज़रूरत नहीं है, मोटे ही रखें तो। अब इसे पाँच मिनट तक मध्य आंच पर सिकने दें। फिर इसके ऊपर किसी हुई गाजर डाल दें। चाहे तो पलट कर भी सेक सकते हैं। और धनिए से गार्निश करें। ये लीजिए तैयार है गाजर पत्ता गोभी के pan cakes. इसे सॉस या चटनी के साथ सर्व करें।